Earth Education Centre में आपका स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे समान्य विज्ञान। समान्य विज्ञान में लगभग चौंसठ सौ पचास एमसीक्यू, जिसमें कि प्रत्येक सेक्शन में पच्चीस क्वेश्चन होंगे। इसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, BIOLOGY और environment, science and technology, numerical physics, periodic table और कंप्यूटर रिलेटेड सभी सारे क्वेश्चन होंगे। इसमें अप्रोक्स दो सौ इक्यावन सेट्स होंगे। इसके साथ ही इसमें पीडीएफ भी प्रोवाइड टेलीग्राम के माध्यम से कराया जाएगा। तो यदि इस चैनल पर आप लोग पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें। चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वस्तुनिष्ठ सवाल के साथ ही साथ इसमें डिस्कशन भी दिया जाएगा। चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का पहला सवाल है, ये सेट नंबर वन है। ये GROUP D हो या बीपीएससी हो या ssc हो, सभी एग्जाम के लिए ये एनफ होगा। लकड़ी का एक गुटका है, थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। चलिए सवाल है, लकड़ी का एक गुटका है, पानी घनत्व है दस के पावर थ्री के जी मीटर क्यूब के ऊपर अपनी आयतन में तीस प्रतिशत तैरता है, तो लकड़ी का घनत्व केजी मीटर क्यूब में क्या होगा? सवाल को एक बार और देख लीजिए। लकड़ी का एक गुटका है जो पानी के घनत्व, पानी का घनत्व दिया हुआ है दस के दस के power cube KG metre cube के ऊपर अपनी आयतन के तीस प्रतिशत तैरता है, तो लकड़ी के घनत्व केजी बाई मीटर क्यूब में क्या होगा? इसका सही आंसर होगा सी। आइए इसके डिटेल्स में देखते हैं। अब इसको सोल्व करते हैं। मैंने इसको भी पीडीएफ में ही कन्वर्ट कर लिया है। माना कि लकड़ी के गुटका का घनत्व एक्स है, लकड़ी के गुटका बाय घनत्व बाय जल का घनत्व बराबर लकड़ी के गुटके के जल में डूबे भाग का आयतन का प्रतिशत क्या होगा? अब लकड़ी के गुटका का घनत्व एक्स बाय टेन दस के पावर क्यू के जी मीटर क्यू ये दिया हुआ है, इक्वल टू हो जाएगा तीस परसेंट है, जल के ऊपर का जो भाग है वो तीस परसेंट है, तो हंड्रेड प्लस माइनस थर्टी अर्थात हो गया सत्तर।
सत्तर और बाई हंड्रेड, इसको अगर डिवाइड करेंगे तो जीरो पॉइंट सेवन आएगा और इधर से हमको मिल जाएगा दस के power cube K G metre cube. तो इस तरह से इसका आंसर हो जाएगा zero point seven into ten to power ten के power cube K G metre cube. अब आपेक्षिक घनत्व की बात की जाए, आपेक्षिक घनत्व वस्तु के घनत्व के जल के चार डिग्री सेंटीग्रेड पर घनत्व का अनुपात होता है। घनत्व द्रव्यमान एवं आयतन के अनुपात होता है। अब डेंसिटी यानी घनत्व बराबर होता है M by V, D equal to M by V, M द्रव्यमान है, वी आयतन है, equal to K G by metre cube या G M by centimetre cube. तो एक ग्राम सेंटीमीटर क्यूब बराबर होगा दस के power cube K G by metre cube. तो इस तरह से इसका आंसर क्या हो जाएगा, zero point seven into ten to power three K G metre cube. दूसरा सवाल देखिए, एक एक सवाल को मैंने पूरे डिटेल्स के साथ इसमें इंक्लूड किया है। प्रदूषित पानी जैविक उपचार के उद्देश्य होता है। प्रदूषित पानी के जैविक उपचार का अर्थात बायोरेमेडिएशन का उद्देश्य होता है। तो इसका सही आंसर होगा बी, बीओडी को कम करना अर्थात बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड। बीओडी का मतलब होता है बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड। देखिए यहाँ पर दिया है BOD level in MG milligram and या लीटर में एक से दो में बहुत अच्छा होता है। There will be not much organic matter present in the water supply. Three से पाँच मिलीग्राम में होता है फेयर मॉडरेट क्लीन, और सिक्स से नाइन में होता है poor somewhat polluted. Usually indicates that organic matter present in a micro microorganism and decomposing that waste. और सौ या उससे ज़्यादा में होता है very poor very polluted contents organic matter. अब इसके डिटेल्स में हम लोग देखते हैं। प्रदूषित पानी जैविक उपचार का उद्देश्य बीओडी को कम करना है। बीओडी का अर्थ होता है बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड या जैव रसायन ऑक्सीजन की मांग है। जैसे जैसे जल प्रदूषण की मात्रा बढ़ती है, जल में सूक्ष्म जीवों की संख्या में वृद्धि होती होती जाती है। फलस्वरूप ऑक्सीजन की खपत अधिक होने लगती है, अर्थात बीओडी बढ़ जाती है।
और जल में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। बीओडी जल प्रदूषण मानक निर्धारण का महत्वपूर्ण घटक है। पेयजल में घुलनशील ऑक्सीजन पाँच किलोग्राम लीटर में स्नान के लिए चार किलोग्राम लीटर निर्धारित की गई है। जल में घुलनशील ऑक्सीजन की मात्रा चार मिलीग्राम लीटर से कम होने पर जल प्रदूषित कहा जाएगा। नदियों में बीओडी का स्तर दस मिलीग्राम लीटर होना चाहिए। इस सवाल से हमें इतनी जानकारी प्राप्त होती है। आइए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यदि आपको यह वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लग रहा हो तो और वीडियो को पूरा अंत तक बने रहिए। तीसरा सवाल है, बिट कॉटन नहीं है, बिट कॉटन नहीं है। इसका सही आंसर होगा सभी पेस्टिसाइड्स के लिए प्रतिरोधी। सभी पेस्टिसाइड के लिए प्रतिरोधी जो है बिट कॉटन नहीं है। अब आइए देखते हैं इसके बारे में डिटेल्स में हम लोग। बिट कॉटन सभी पेस्टिसाइड्स के लिए प्रतिरोधी नहीं होता है। बिट कपास अनुवांशिक रूप से परिवर्तित कपास है जिसमें बैसिलस थुरिनजिएंसिस नामक बैक्टीरिया का क्राई नामक जीना डाला जाता है, जिसमें पौधे स्वयं कीटनाशक प्रभाव उत्पन्न करने लगता है और पौधे के कीटनाशक दवाइयों को छिड़कने की आवश्यकता नहीं रहती है। यह बैक्टीरिया भूमिगत होता है जो डेल्टा एंडोटॉक्सिन नामक क्रिस्टल प्रोटीन का निर्माण करता है, जो कीटाणुओं को नष्ट कर देता है। बीटी कपास, बीटी कपास के तीन परिवर्धित किस्म हैं, मेक ट्वेल्व, मेक वन सिक्सटी टू और मेक वन एट्टी फोर। भारत सरकार ने 2002 में बीटी कॉटन की मंजूरी प्रदान की। बीटी कॉटन व्यावसायिक उत्पादन को मंजूरी सर्वप्रथम यूएसए द्वारा उन्नीस सौ पंचानवे में की गई थी। भारत में बीटी कॉटन का सर्वाधिक उत्पादन महाराष्ट्र, गुजरात, तेलंगाना और हरियाणा राज्य है। सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र में है। इस सवाल से हमें इतनी जानकारी प्राप्त होती है। कोई वस्तु विराम में x बराबर जीरो मीटर और t बराबर जीरो सेकेंड से चलना शुरू करती है और x अक्ष के पास तीन मीटर सेकेंड स्क्वायर के नियत त्वरण के साथ घूम जाती है। समय दो सेकेंड से चार सेकेंड के बीच की अवधि का औसत वेग क्या है? पूछ रहा है कि कोई वस्तु है x मीटर से और समय t सेकेंड से चलना शुरू करती है, x अक्ष के पास तीस मी, तीन मीटर सेकेंड स्क्वायर के नियत त्वरण के साथ घूम चलती है, तो समय टू से चार सेकेंड के बीच की अवधि का एवरेज पूछ रहा है, औसत वेग क्या होगा। तो आइए इसको हम डिटेल्स में देखते हैं।
X बराबर क्या होगा, जीरो होगा, और t बराबर क्या है, जीरो दिया हुआ है। और दो सेकेंड से चार सेकेंड इस दोनों के बीच के एवरेज पूछा है, यही है। और त्वरण जो दिया हुआ है अर्थात एच जो दिया है थ्री मीटर सेकेंड स्क्वायर, जो कि नियत से चल रही है। दो सेकेंड में वस्तु का वेग होगा we one बराबर होता है u प्लस ए टी, तो u बराबर ओ है, यहाँ जीरो है, और t बराबर टू सेकेंड है, तो यहाँ हो जाएगा zero plus three into two बराबर छः मीटर सेकेंड। चार सेकेंड में वस्तु का वेग होगा अर्थात we one और we to, तो we to जो होगा u प्लस ए टी, तो यहाँ पे u, u प्लस जीरो हो जाएगा और t बराबर क्या हो जाएगा, चार सेकेंड। अब we to बराबर हो जाएगा zero plus three into four equal to twelve हो जाएगा। अब we one और we to का मान निकल गया। अब इसका औसत निकालने के लिए क्या करते हैं, V one plus V two by two करते हैं। तो वी वन आया था सिक्स और वी टू आया ट्वेल्व बाई टू अर्थात अट्ठारह बाई दो यानी नौ मीटर सेकेंड आएगा। इसका आंसर क्या आएगा, नौ मीटर सेकेंड आएगा। औसत वेग कुल विस्थापन एवं कुल समय के अनुपात होता है v बराबर एस बाई टी। यदि वस्तु की वस्तु आधी दूरी वी वन और दूसरी आधी दूरी वी टू हो तो उसकी औसत वेग जो हो जाएगा two V one V two by V one plus V two हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या आएगा, नाइन मीटर सेकेंड आएगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। निम्न में से कौन सा जोड़ा गलत है? इसका सही आंसर हो जाएगा रामस रामसर सभा वायु प्रदूषण से संबंधित नहीं है। क्योटो प्रोटोकॉल जलवायु परिवर्तन से है, ये बिल्कुल सही है। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो है ओजोन रिक्तीकरण से है, ये भी बिल्कुल सही है। रियो सभा जो है धारणीय विकास से, ये भी बिल्कुल सही है। तो इसका पूछा है कौन जोड़ा गलत है, तो रामसर सभा जो है वायु प्रदूषण से संबंधित नहीं है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ए हो जाएगा। आइए इसके डिटेल्स में हम लोग देखते हैं। मैंने एक एक का डिटेल में इंक्लूड किया है ताकि यहाँ से कोई भी रिलेटेड इससे क्वेश्चन हो तो ना छूटे। रामसर सभा जो है सम्मेलन नम भूमि के संरक्षण के लिए विश्व स्तरीय प्रयास है। भविष्य के लिए झीलों एवं भूमि के संरक्षण इस सम्मेलन का उद्देश्य है। रामसर सम्मेलन के लिए पहला अंतर्राष्ट्रीय प्रयास 1971 में हुआ था। यह सम्मेलन रामसर ईरान में हुआ था। पहला जो रामसर सम्मेलन हुआ था वो ईरान में हुआ था। यह प्रभावी 21 दिसंबर 1975 से हुआ। वर्तमान में इसके 171 सदस्य देश हैं। भारत में यह 1 फरवरी उन्नीस सौ बेरासी को लागू हुआ था रामसर सभा, जो कि रामसर नम भूमि संरक्षण के लिए विश्व स्तरीय प्रयास है, जिसमें भविष्य के झीलों एवं नम भूमि के संरक्षण है इस सम्मेलन का मुख्य उद्देश्य है। वर्तमान में भारत के 41 रामसर साइट्स हैं। Kyoto protocol carbon dioxide gas के उत्सर्जन से संबंधित है। यह 2005 से प्रभावी हुआ था। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो कि उन्नीस सौ सतासी में हुआ, यह ओजोन परत के संरक्षण से संबंधित है। रियो सभा का प्रथम पृथ्वी शिखर सम्मेलन भी कहा जाता है। यह ब्राजील की राजधानी रियो डी जेनेरिया उन्नीस सौ बानवे में हुआ था। इस इसका उद्देश्य धारणीय एवं सतत विकास तथा जीवन की उच्च गुणवत्ता की प्राप्ति के लिए पृथ्वी की संरक्षित सुरक्षा एवं विश्वव्यापी साझेदारी का भावना को स्थापित करना है। क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ हम लोग चलते हैं। प्रकाश की किरण है, वायु से होकर एक द्रव से गुजरती है तो 15 डिग्री सेंटीग्रेड विचलित हो जाती है। अगर आपतित कोण 60 डिग्री हो तो द्रव का अपवर्तनांक क्या होगा? एक प्रकाश की किरण है जो वायु से होकर एक द्रव से गुजर रही है तो 15 डिग्री से विचलित हो जाती है। अगर आपतन कोण 60 डिग्री है तो द्रव का अप, अपवर्तनांक होगा। ठीक है, तो आइए इसके हम इसको हम सोल्व करते हैं। V बराबर होता है I माइनस आर। द्रव द्रव का अपवर्तनांक जो है three under root three by two होगा। अब क्या है, विचलित कितना से हो रही है, पंद्रह डिग्री से, अर्थात पंद्रह डिग्री से हो रही है यानी फोर्टी फाइव डिग्री हो जाएगा। आई हो गया यहाँ पर, आई बराबर आर होता है, तो आई है सिक्सटी डिग्री दिया हुआ और आर हो गया पैंतालीस डिग्री। वायु से जाने पर पंद्रह डिग्री विचलन होता है तो अपवर्तन कोण साठ डिग्री माइनस फिफ्टीन डिग्री बराबर पैंतालीस डिग्री होगा। अब अपवर्तनांक बराबर होगा, म्यू बराबर हो जाएगा sine i by sine r, तो साइन आई दिया हुआ सिक्सटी डिग्री और साइन आर आ गया पैंतालीस डिग्री। इसका मान होता है under root by one under under root three by two by one by under root two. Sine sixty degree का मान होता है under root three by two और साइन पैंतालीस डिग्री का मान होता है one by under root two equal to क्या आ जाएगा under root three by two. अब है अपवर्तनांक, निर्वात में प्रकाश का वेग एक माध्यम में प्रकाश का वेग का अनुपात होता है, अर्थात म्यू बराबर सी बाई वी। यह वास्तविक गहराई और आभासी गहराई का भी अनुपात होता है। म्यू बराबर वास्तविक गहराई और बाई आभासी आभासी गहराई। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। प्राथमिक रंग अर्थात प्राइमरी कलर क्या है? वे रंग जो अन्य रंगों के मिश्रण से उत्पन्न नहीं किए जा सकते हैं उसको प्राइमरी कलर कहा जा सक कहा जाता है। वे रंग जो अन्य रंगों के मिश्रण से उत्पन्न नहीं किए जा सकते हैं उसको प्राइमरी कलर कहा जाता है, प्राथमिक रंग कहा जाता है। आइए इसके डिटेल्स में हम लोग देखते हैं। प्राथमिक रंग वे रंग है जो अन्य रंगों के मिश्रण से उत्पन्न नहीं किए जा सकते हैं। प्राथमिक रंग तीन है, आरजीबी, रेड, ग्रीन और ब्लू, अर्थात लाल, हरा और नीला। प्राथमिक रंगों को मिलाने से द्वितीयक रंग प्राप्त होता है, अर्थात व्हाइट होगा प्राप्त। लाल, हरा और पीला, लाल, हरा, पीला, हरा, नीला, श्यान, लाल, नीला, मैजेंटा। अगर लाल में हरा को मिलाएंगे तो पीला प्राप्त होगा और हरा में नीला मिलाएंगे तो श्यान प्राप्त होगा। अगर लाल को नीला में मिलाएंगे तो मैजेंटा कलर का प्राप्त होगा। सभी रंगों को आपस में मिलाने पर उजले रंग की प्राप्ति होती है। इंद्रधनुष का निर्माण प्रकाश के प्रकाश के प्रकाश के अपवर्तन, पूर्ण आंतरिक परावर्तन एवं वर्ण विक्षेपण का उदाहरण है। श्वेत प्रकाश सात रंगों का मिश्रण है। यह रंग जिसको क्या कहा जाता है? V I B G by O R, VIBGYOR, याद रखिएगा। डिजिटल माध्यमों डिजिटल माध्यमों में निम्न में से क्या कहा जाता है? इसका सही आंसर होगा तृतीयक माध्यम। अब डिजिटल माध्यम है क्या, आइए डिटेल्स में देखते हैं। डिजिटल माध्यम तृतीय माध्यम कहा जाता है। इसमें e commerce, games, website, mobile application, animation इत्यादि आता है। डिजिटल सिग्नल में जीरो से एक बाइनरी संख्या का योग किया जाता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड पर उदासीन विलयन का पीएच मान होगा।
इसका सही आंसर होगा सात। उदासीन विलयन का पीएच मान कितना होता है? सात होता है। सात से कम होता है अम्लीय, सात उदासीन, और सात से अधिक होगा जो वह होगा क्षारीय प्रवृत्ति की। आइए इसके डिटेल्स में हम लोग देखते हैं। हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड पर उदासीन विलयन का पीएच सात डिग्री होगा। पीएच लॉग टेन एच प्लस यह किसी विलयन में हाइड्रोजन आयन की सांद्रता का दस आधारीय लघुकणीय मान होता है। पीएच सात से कम हो तो विलयन पीएच का वैल्यू जो होता है सात से अधिक हो, सात से अधिक हो तो विलयन क्षारीय, और सात से कम हो तो विलयन अम्लीय, और पीएच जीरो से चौदह तक लिया जाता है। पीएच का फुल फॉर्म होता है पावर हाइड्रोजन या पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन होता है। पीएच के बारे में सर्वप्रथम सेरोसन ने बताया था। अगला सवाल है, जिम्मी वेल्स और लैरी सेगर किससे संबंधित हैं? जिम्मी जिम्मी वेल्स और लैरी सेगर किससे संबंधित हैं? इसका सही आंसर हो जाएगा ए, विकिपीडिया से। जिम्मी वेल्स और लैरी सेगर विकिपीडिया की स्थापना 15 जनवरी 2001 को किया गया था। यह दो सौ पचासी भाषा में उपलब्ध है। विकिपीडिया जो है दो सौ पचासी भाषा में उपलब्ध है। व्हाट्सएप की स्थापना स्थापना जैन कुम एवं ब्रेन एक्शन ने 24 फरवरी 2009 को किया था। गूगल की स्थापना लैरी पेज एवं सर्गेई ब्रिन ने 4 दिसंबर उन्नीस सौ अंठानवे में किया था। फेसबुक की स्थापना 4 फरवरी 2004 को मार्क जुकरबर्ग साहब ने किया था। इंस्टाग्राम का निर्माण केविन सिस्ट्रोम एवं माइक क्रीगर द्वारा अक्टूबर 2010 में किया गया था। इस सवाल से हमें इतनी जानकारी प्राप्त होती है। वीडियो को लाइक और कमेंट करते रहिए। बाइनरी नंबर का मान बताना है, इसका बाइनरी नंबर का मान बताना है। तो देखिए इसको सीख लीजिए। जीरो का मतलब होता है ऑन और वन का मतलब होता है ऑन और जीरो का मतलब होता है ऑफ, ऑफ होता है। और इसका जो फार्मूला जो चलता है वन टू फोर, इसका दुगना करते चले जाइए, एट सोलह बत्तीस चौंसठ एक सौ अट्ठाईस, इसी तरह से इसका फार्मूला चलते चला जाएगा। अब इसका बाइनरी नंबर लिखना है तो यहाँ जीरो इसमें एक भी नहीं है, अर्थात क्या हो जाएगा इसका वैल्यू वन, इसका वैल्यू हो जाएगा वन और इसका वैल्यू टू और इसका वैल्यू फोर और इसका वैल्यू आठ, सभी को जोड़ दीजिए तो क्या हो जाएगा थ्री सेवन, ठीक है, इसका वैल्यू क्या आएगा फिफ्टीन आ जाएगा। अब देखिए कि फिफ्टीन किसका आ रहा है, टू के पावर फोर माइनस वन बराबर क्या हो जाएगा सिक्सटीन माइनस वन बराबर पंद्रह। तो इसका इस तरह से इसका आंसर हो जाता है सी। इस तरह से किसी भी बाइनरी नंबर का मान आप लोग निकाल सकते हैं इस फार्मूला से। याद रखिएगा वन होता है, टू होता है, प्लस फोर होता है, इसको दुगना करते चले जाइएगा, नेक्स्ट को इसी का फार्मूला यही होता है। और जीरो का मतलब ऑफ होगा, जीरो जहां रहेगा उसको नहीं ऐड करना है। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बाइनरी संख्या जीरो और वन है, बता ही चुके हैं। जीरो का मतलब होता है ऑफ और वन का मतलब होता है ऑन होता है। फिजिक्स का क्वेश्चन है, किसी वस्तु का भार जो है पृथ्वी की सतह पर डब्ल्यू न्यूटन है, तो उसके भार के पृथ्वी की त्रिज्या आधी के बराबर ऊंचाई पर होगा। इसका सही आंसर होगा four by W by nine. चलिए अब हम लोग इसको देखते हैं। पृथ्वी के तल पर भार जो है डब्ल्यू पृथ्वी की त्रिज्या के आधी के बराबर ऊंचाई पर भार फोर डब्ल्यू बाई नाइन होगा। पृथ्वी के तल पर भार डब्ल्यू आर बाई टू आधी ऊंचाई पर भार जो होगा W by one plus H by R का होल स्क्वायर, इसलिए एच बराबर आर बाई टू हो जाएगा। तो W by one plus R by two into R का होल स्क्वायर बराबर W by three by two का होल स्क्वायर बराबर four by nine into W होगा। अब पृथ्वी की तल के से ऊंचाई पर जाने पर भार क्या होता है, घटता है, या पृथ्वी के अंदर जाने पर भार घटता है। वस्तु का भार सर्वाधिक ध्रुव पर होता है, याद रखिएगा आप लोग, वस्तु का जो भार होगा सर्वाधिक ध्रुव पर होता है। ध्रुवण ग्लास धूप के चश्मों में प्रयुक्त किए जाते हैं क्योंकि ध्रुवण के कारण वे प्रकाश की तीव्रता चकाचौंध को कम कर देते हैं। ध्रुवण जो ग्लास होता है धूप के चश्मों में प्रयुक्त किए जाते हैं क्योंकि ध्रुवण के कारण प्रकाश की जो तीव्रता होती है, जो चकाचौंध होती है, उसको कम कर देते हैं।
पोलेराइज पोलेराइड लेंस पोलेराइड झिल्ली से बने होते हैं जो दो कांच के परतों के बीच डालकर बनाया जाता है। यह पॉलीकार्बोनेट्स के बनाए जाते हैं। जब एक समान आवेशित गोले के भीतर प्रवेश करते हैं तो विद्युत विभव, इसका सही आंसर होगा, उतना ही रहता है जितना सतह पर होता है। जब एक समान आवेशित गोले के भीतर प्रवेश करते हैं तो विद्युत विभव का मान जो होगा उतना ही रहेगा जितना वो सतह पर होता है। जब एक आवेशित गोले के भीतर प्रवेश करते हैं तो विद्युत विभव भी उतना ही रहता है जितना सतह पर हो। विद्युत विभव एकांक आवेश के अनंत से विद्युत क्षेत्र में लाए जाने पर किया गया कार्य होता है। विद्युत विभव अर्थात V बराबर Q बाई फोर पाई। विद्युत विभव विभवांतर का मात्रक होता है वोल्ट होता है। किसी आवेशित खोखले गोले के केंद्र पर विद्युत क्षेत्र का मान शून्य होता है। एंजाइम क्रिया करते हैं। इसका सही आंसर होगा सक्रिय ऊर्जा घटाकर। एंजाइम जो अपना क्रिया करते हैं सक्रिय ऊर्जा को घटाकर करते हैं। एंजाइम जैव उत्प्रेरक हैं। सभी एंजाइम प्रोटीन के बने होते हैं। एंजाइम अभिक्रिया को प्रभावित करने वाले कारक हैं। पीएच, तापमान, सांद्रण और सबस्ट्रेट। कुछ प्रमुख enzyme amylase, pepsin, trypsin, pen pancreatic juice एवं डीऑक्सी राइबोन्यूक्लियेज। प्रोकैरियोटिक्स में निम्न में से किसका अभाव होता है? इसका सही आंसर हो जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया। प्रोकैरियोटिक्स में माइटोकॉन्ड्रिया का अभाव होता है। प्रोकैरियोटिक्स में सेल वॉल पाया जाता है, डीएनए होता है, प्लाज्मा झिल्ली होता है, राइबोसोम भी होता है। ये प्रारंभिक कोशिकाएं हैं। इसमें अविकसित केंद्र केंद्रक होते हैं। इसमें समसूत्री कोशिका विभाजन नहीं होता है। प्रोकैरियोटिक्स में जो है इसमें अविकसित केंद्रक होता है, इसमें समसूत्री कोशिका विभाजन नहीं होता है, इसमें झिल्ली युक्त कोशिका अंग अनुपस्थित होता है। डीएनए डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड है। यह एक वंश से दूसरे वंश को तक अनुवांशिक सूचनाओं को ले जाने का कार्य करता है। आरएनए राइबोन्यूक्लिक एसिड है। यह प्रोटीन के संश्लेषण में सहायक होता है।
दुर्लभ गैस अर्थात नोबेल गैस सामान्यतः रासायनिक रूप में से अक्रिय होते हैं क्योंकि उनके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास स्थिर होते हैं। उनके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होते हैं? स्थिर होते हैं। नोबेल गैस कौन कौन है? Hydrogen, neon, argon, krypton, xenon, radon, ये सभी क्या हैं? अक्रिय या नोबेल गैस हैं। चलिए आइए इसके डिटेल्स में हम लोग देखते हैं। अक्रिय गैस अंतिम कक्षा में दो या आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं, जैसे high helium, neon, argon, krypton, xenon एवं रेनॉन अक्रिय गैस हैं। यह आवर्त सारणी के अठारहवें वर्ग में पाया जाता है। किसी भी आवर्त सारणी के अठारहवें वर्ग में पाया जाता है। किसी भी आवर्त सारणी के आवर्त का अंतिम तत्व अक्रिय गैस होता है। अक्रिय गैसों की खोज रैमजे, रेले एवं लोकयेर ने किया था। एक साबुन के बुलबुले को ऋण आवेश दिया जाए तो इसकी त्रिज्या बढ़ेगी। किसी साबुन के बुलबुले का धनात्मक या ऋणात्मक आवेश देने पर समीवर्ती परतों के बीच प्रतिकर्षण बल कार्य करता है, जिससे बूंद के आकार में वृद्धि होती है। समान आवेशों के बीच प्रतिकर्षण और विपरीत आवेशों के बीच आकर्षण बल कार्य करता है। आवेश में प्रवाह की दर विद्युत धारा कहलाती है। प्राकृतिक वृद्धि नियंत्रक हार्मोन है indole acetic acid. Indole acetic acid जो है प्राकृतिक वृद्धि नियंत्रक हार्मोन है। यह एक प्रकार का पादप हार्मोन ऑक्सिन है। ऑक्सिन्स प्रमुखतः दीर्घकरण को प्रेरित करते हैं। ऑक्सिन की खोज बेंट ने जेई में की थी। इस हार्मोन की स्थानांतरण सक्रिय तथा एकदिशीय होता है। अनुवांशिक रूप से बौने पौधे को लंबा करने के लिए जिबरेलिन हार्मोन का प्रयोग किया जाता है। कोशिका विभाजन में उत्प्रेरित करने वाला हार्मोन का नाम साइटोकाइन्स है साइटोकाइनिन्स है। जीर्णता को विलंबित साइटोकाइनिन करता है। Two four D two four dichloro फोनॉक्सी एसिटिक एसिड यह खरपतवारनाशी है। N A A naphthene acetic acid है, यह कार्बनिक यौगिक है। यह रोडेंटिसाइड यह कवकनाशी की भी भांति व्यवहार करता है। भौगोल भौलिक हाई हाइड्राजाइड से सिंथेटिक यौगिक है जो पौधे की वृद्धि में उत्तेजित करता है। निम्न में से किस यौगिक में सबसे अधिक परमाणु होते हैं? निम्न में से किस यौगिक में सबसे अधिक परमाणु होते हैं? इसका सही आंसर होगा H two S O four. सबसे अधिक परमाणु H two S O four में है। H two S O four में सात परमाणु, एच एन ओ थ्री में चार परमाणु और C A O H whole twice में पाँच परमाणु और कार्बन डाइऑक्साइड में तीन परमाणु है। H two S O four को वाइल और विट्रोल या किंग ऑफ केमिकल कहा जाता है। हाइड्रोजन सल्फर सल्फर ऑक्साइड को किंग ऑफ केमिकल भी कहा जाता है। और चू चूना जल या नींबू पानी में चूना जल या नींबू पानी लाइम वाटर कहते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड को गैस वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा 0.003% में पाया जाता है। कार्बन डाइऑक्साइड प्रकाश संश्लेषण में खाद्य पदार्थ के स्पंजी बनाने एवं कार्बोहाइड्रेट ड्रिंक्स में उपयोगी है। मनुष्य ने किस वर्ष पहली बार चांद पर कदम रखा? इसका सही आंसर होगा उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में। अपोलो 11 द्वारा प्रथम बार चांद पर कदम 20 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को नील आर्मस्ट्रांग एवं बुज एल्ड्रिन द्वारा रखा गया था। भारत का प्रथम चंद्रयान मिशन 2008 में हुआ था, जिसमें P S L V X L C I I rocket द्वारा चंद्रमा की सतह पर स्पेसक्राफ्ट उतारा गया था। भारत का दूसरा चंद्रयान मिशन 22 जुलाई 2019 को किया गया, जिसमें विक्रम लैंडर एवं प्रज्ञान रोवर को चंद्रमा के सतह पर उतारा गया। कवक विज्ञान क्या है? इसका सही आंसर होगा बी, कुकुरमुत्ता का अध्ययन या इसको माइकोलॉजी का अध्ययन भी कहा जाता है। कवक विज्ञान कुकुरमुत्ता का अध्ययन या माइकोलॉजी का मतलब होता है कवक विज्ञान।
परजीवियों को माइकोलॉजी, कुकुरमुत्ता या मशरूम का अध्ययन कहा जाता है। परजीवी का अध्ययन को कहा जाता है पैरासिटोलॉजी। बैक्टीरिया का अध्ययन को बैक्टीरियोलॉजी और वायरस के अध्ययन को वायरोलॉजी। कवक पर्णहरित संवहन ऊतक रहित एवं केंद्रक युक्त होते हैं। ये अपना जीवन परजीवी या सहजीवी या मृत जीवी की तरह व्यतीत करते हैं। कवक में संचित भोजन ग्लाइकोजन एवं वसा के रूप में रहता है। किसी रेडियो एक्टिव पदार्थ के उत्सर्जित कण चुंबकीय क्षेत्र में विक्षेपित होते हैं। इसका सही आंसर होगा ये कण इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं। रेडियो सक्रिय पदार्थ तीन प्रकार के कण उत्सर्जित करते हैं, अल्फा, बीटा और गामा। अल्फा कण जो होता है हीलियम आयन है जो धनात्मक प्रवृत्ति का होता है, और बीटा कण जो होता है इलेक्ट्रॉन आयन है जो ऋणायन प्रवृत्ति का होता है, और गामा किरण जो है विद्युत चुंबकीय विकिरण है, यह उच्च फोटोन ऊर्जा होता है। न्यूट्रॉन उदासीन होता है, यह नाभिक में स्थित रहता है। खसरा के आक्रमण को रोकने के लिए टीका लगाने का विचार किसने दिया था? इसका सही आंसर है जॉन ए एंडरसन ने। खसरा के टीके लगाने का विचार उन्नीस में जॉन एंडरसन ने दिया था। खसरा विषाणु जनित रोग है। इसमें शरीर के ऊपर छोटे छोटे पानी युक्त दाने आ जाते हैं जिसे कोप्लिक्स स्पॉट कहते हैं। एडवर्ड जेनर ने टीकाकरण की खोज की थी। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने प्रथम एंटीबायोटिक की खोज की थी। यह कवक से बनाया गया था। रुडयार्ड किपलिंग ने जंगल बुक नामक पुस्तक लिखी है। यह है आज का आखिरी सवाल। अपोमिक्सिस का अर्थ है, अपोमिक्सिस का अर्थ है बगैर लिंगी जनन हुए भ्रूण का निर्माण। बगैर लिंगी जनन हुए भ्रूण का निर्माण को अपोमिक्सिस कहा जाता है। आइए इसके डिटेल्स में हम लोग देखते हैं। इसका अर्थ है बिना निषेचन के। इस युग युग्मक के बिना संलयन के नई संतति का निर्माण हो जाता है। इसमें नर तथा मादा युग्म भाग नहीं लेता है। इसके महत्व तत्व संकर बीज की उत्पादन, संकर किस्म की खेती में उत्पादकता बढ़ाने में।
इस सवाल से हमें इतनी जानकारी प्राप्त होती है। यदि आपको यह वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें। रोज़ सुबह साढ़े छः बजे इस पर साइंस की वीडियो अपलोड की जाएगी और साथ ही नौ बजे आपको सीरीज आएगा Static Gk का, आज से टेन होगा। तो यदि आप इस चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए ताकि इनका लाभ वो भी उठा सकते हैं। और इसका पीडीएफ प्राप्त करने के लिए हमारे डिस्क्रिप्शन के नीचे टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, वहां से जाकर आप पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए बस इतना ही। जय हिंद।